हेलो दोस्तों हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे what is epiphora. Literature के अंदर epiphora kya hai. जैसे हम जानते हैं कि epiphora एक लिटरेरी टर्म है, एक फिगर ऑफ स्पीच है। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो के अंदर बात करी थी एनाफोरा की। एनाफोरा हम हमने पढ़ा था कि एनाफोरा के अंदर वो हमेशा सेंटेंस या फ्रेजेस की शुरुआत में आता है और हमेशा एम्फसाइज करने के लिए होता है। सेम वे epiphora उसके ऑपोजिट में हमेशा कहाँ आता है, इसकी डेफिनेशन से पता करेंगे हम कि epiphora, जिसको हम एपिस्ट्रोफी भी कहते हैं, is a Greek term. ये एक ग्रीक टर्म है। Epiphora अपने आप में क्या है, ग्रीक टर्म है। ये हमेशा क्या करता है, रिपीट होता है, सेम वर्ड और या सेम फ्रेज रिपीट होंगे at the end of successive clauses और सेंटेंसेस। कहने का मतलब जैसा एनाफोरा के अंदर था शुरुआत में सेंटेंस के, और ये epiphora हर सेंटेंस के या क्लॉज के लास्ट में सेम वर्ड या सेम फ्रेजेस रिपीट होंगी। एग्जाम्पल में देखेंगे हम आगे जाके और इसको अच्छी तरह समझने के लिए। जैसे मैंने बताया कि एपिस्ट्रॉफी और एंटीस्ट्रॉफी ये दोनों ही epiphora हैं। दोनों को अगर आप नेट पर सर्च करेंगे दोनों का मतलब क्या है, epiphora और एंटीस्ट्रॉफी दोनों ही epiphora ही हैं, इनको दूसरे नाम से बुलाया जाता है। एग्जाम्पल की बात करते हैं कुरिन्थियंस अपोस्टल पॉल की। बाइबल के अंदर न्यू टेस्टामेंट में एक कुरिन्थियन एक बुक है जिसको अपोस्टल पॉल ने लिखा था। अपोस्टल पॉल क्राइस्ट का एक चेला था। उसने बोला कि when I was a child I spoke as a child, I understood as a child and I thought as a child. आप देखेंगे जैसे कि मैंने कहा कि डेफिनेशन में था कि epiphora जो होता है, जो सेंटेंसेस होते हैं या क्लॉजेस जो होते हैं, हर सेंटेंस या क्लॉज के आखिर में ये रिपीट होता है, सेम वर्ड होंगे या तो या सेम फ्रेज होगी। तो यहाँ पर a child, as a child, again as a child, I thought as a child, red में जो मैंने इसमें किया हुआ है ये एज अ चाइल्ड जो है इसमें क्या है, epiphora है। यहाँ पर अपोस्टल पॉल ने कुरिन्थियन को जब ये लेटर लिखा था तो उसमें उसने ये जो वर्ड फ्रेज इस्तेमाल करी है उसने हर सेंटेंस के आखिर में, वो epiphora है। और ये किस लिए करी, एम्फसाइज करने के लिए। जैसे कि हमने एनाफोरा के अंदर पढ़ा कि एनाफोरा का इस्तेमाल इंग्लिश लिटरेचर में किस लिए किया जाता है, एम्फसाइज करने के लिए। एक अनदर एग्जाम्पल देखेंगे, अब्राहम लिंकन ने गेटिसबर्ग एड्रेस, बहुत ही फेमस स्पीच थी वो, नवंबर 19, 1863 को दी थी। तो उसमें उन्होंने बोला था, तो उसका एक छोटा सा एक छोटा सा टुकड़ा है, and that government of the people by the people for the people shall not perish from the earth. Sentence के हर एक सेंटेंस के आखिर में ऑफ the people, फिर कॉमा बाय the people, फिर comma for the people last में आ रहा है। हर बार एक जैसी फ्रेज रिपीट हो रही है, सेम वर्ड्स रिपीट हो रहे हैं at the end of sentence और क्लॉजेस। तो ये इसमें क्या है, epiphora का इस्तेमाल करा लिंकन ने अपनी बात को एम्फसाइज करने के लिए, जोर देने के लिए। ऐसे ही मार्टिन लूथर ने किंग जूनियर, उन्होंने एक वर्क लिखा था I have a dream, अगस्त में उन्होंने 28 अगस्त 1963 को ये उन्होंने स्पीच दी थी। With this faith we will be able to work together, to pray together, to struggle together, to go to jail together, to stand up for freedom together, knowing that we will be free one day. तो आप देख सकते हैं रेड में हर सेंटेंस के बाद लास्ट में टुगेदर को बार-बार रिपीट हुआ है, सेम वर्ड बार-बार रिपीट हुआ है। तो at the end of clause या सेंटेंस के आखिर में जब कोई word, same word, same phrase repeat हो बार-बार, तो समझ लीजिए वो epiphora है। एट द एंड epiphora आता है, रिपीट होता है। तो वो किस लिए होता है कि अपनी बात पर जोर देने के लिए, एम्फसाइज करने के लिए अपनी बात को। मर्चेंट ऑफ वेनिस में एक बसेनियो कैरेक्टर है, उसने पोर्शिया से बोला, sweet Portia, if you did know to whom I gave the ring, if you did know for whom I gave the ring, and would conceive for what I gave the ring, and how unwillingly I left the ring. इसमें जब उसने जो बोला है पोर्शिया से, तो उसमें आपने देखा होगा कि उसने I give the ring, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं रेड में हो रहा है, I give the ring, her sentence के आखिर में उसने ये बोला है I give the ring. तो I give the ring जो सेंटेंस है, जो सेम वर्ड्स हैं, ये यहाँ पर epiphora है। और यहाँ पे बसीनियो अपनी बात को इस पॉइंट पर जोर देने के लिए बार-बार इस चीज़ को रिपीट कर रहा है। तो ये था आपका epiphora. I hope कि आपको समझने में मदद करेगी ये वीडियो। Thank you.